जम्मू कश्मीर में विद्युत विकास विभाग ने घरेलू बिजली उपभोक्ताओं के लिए माफी योजना की अवधि बढ़ाने की घोषणा की है। विभाग ने इस संबंध में आदेश जारी करके घरेलू उपभोक्ताओं के लिए माफी योजना को एक वर्ष यानी 31 मार्च 2025 तक बढ़ा दिया है। इसके लिए सक्षम अधिकारी से मंजूरी ली जा रही है। आपको बता दें कि एमनेस्टी स्कीम के तहत उपभोक्ता 12 महीनों में बिना किसी ब्याज के अपना पुराना बिजली का बिल अदा कर सकते हैं। अब विभाग द्वारा एमनेस्टी योजना को एक बार फिर से बढ़ाया गया है और यह पहला अवसर नहीं है जब एमनेस्टी योजना को बढ़ाया गया हो और उपभोक्ताओं को किस्तों में बिल जमा करने, ब्याज पर छूट देने जैसे लाभ भी दिए गए हों। इसके बावजूद कई उपभोक्ता बिजली का बिल जमा नहीं करवा रहे। एमनेस्टी योजना एक तरह से उन लोगों का उत्साह भी कम करती है जो समय से बिजली का भुगतान करते हैं। इस योजना को बढ़ाने की बजाय उपभोक्ताओं की अलग अलग लिस्ट बनाई जानी चाहिए। इसके बाद बिल का भुगतान करने में असमर्थ रहे उपभोक्ताओं की आर्थिक, सामाजिक दशा पर एमनेस्टी योजना शुरू करनी चाहिए। इसके साथ उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए जो जानबूझकर बिजली का भुगतान नहीं कर रहे हैं। उनके कनेक्शन भी काटे जाएं, उनसे बिजली का बिल सूद समेत लिया जाए और उनके नाम भी सार्वजनिक किए जाने चाहिए ताकि दूसरे लोग सबक ले सकें और एमनेस्टी योजना का लाभ गरीब और ज़रूरतमंद उपभोक्ताओं को मिल सके।